कृशी और उद्ध्यानिकी मंत्री डॉक्टर खिरोडी लाल मीडा ने कहा है कि कृशी से जुड़े सेंटर फॉर एक्सिलेंस किसानों की आय बढ़ाने के लिए आगे बढ़कर काम करें किश्यमंत्री ने कल जैपूर के बस्त्ति जिंदोल में स्थापित राजस्तान, राजबीज निगम के विधायन केंदर, राजस्तान आलिव कल्टिवेशन सेंटर के उतक्रिष्टा केंदर और अनार उतक्रिषटा केंदर का अवलुकन किया इस दोरान उन्होंने अधिकारियों से विभागिये कारियों में आ रही समस्या के बारे में विस्तार से चर्षा कर उनका निस्तारन किया जानकारी किसान को मिले और कुसम योजना में जो हमने वो दिये थे पब्ल वह कम हमारे लाके में जानकारी है तो इनकी जानकारी मिले उनकी लागत का वो क्यूंड सबसीदी है और उसके कहां वो उतपाद ज्यादा करें जिससे किसानों की आर्टिक इस्ते मजगूए रहें और सौधिवस में कौन कौन से कारी करने उनकी जानकरी किसानों को नहीं है हमारे उसमें तो है कागजों में लेकिन किसान तक जा नहीं पा रहे उसको किसान तक पहुंचाना और किसान की वैभूती बढ़ाना यह हमारा उद्देश प्रोसेसिंग यूनिट ज्यादा से और खिसान को उचित मूली मिलें, कुछ खिसान भी लगाना चाहते हैं, तो वो फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाएं, इसके हम दरवाजे खोल रहें.